हेलो दोस्तों, stock analysis में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक company है जो कि हाल ही में लिस्टेड हुआ था, एक penny stock है और ये penny stock ने bonus देने का अनाउंसमेंट किया है। अगर आपके पास चार share होगा तो आपको bonus के तौर पर ग्यारह share मिलेगा। तो company का नाम क्या है और company का बिजनेस क्या है तो सब कुछ डिटेल्स में समझेंगे, तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखते रहेगा। और उसी के साथ ही अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल ऑप्शन जरूर सिलेक्ट कर लें, ताकि दोस्तों आपको रेगुलर बेसिस में हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले company के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें, पिछले एक महीने के अंदर स्टॉक ने ग्यारह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है और वहीं देखोगे पिछले छः महीने के अंदर स्टॉक ने four hundred ninety nine percent का रिटर्न दिया है, यानी कि लगभग फाइव हंड्रेड परसेंट का स्टॉक ने रिटर्न दिया है। penny stock है दोस्तों, मैं आपको बता दूं एक penny stock है। ऑल टाइम पर अगर बात करें तो ऑल टाइम पर स्टॉक ने सिक्स हंड्रेड इलेवन परसेंट का रिटर्न दिया है, जबकि स्टॉक लिस्टिंग लिस्टिंग हुआ था नाइन सितंबर 2022 में और जब से लिस्टिंग हुआ है तब से लेकर अभी तक बहुत ही अच्छा रैली देखने को मिल रहा था। लेकिन अभी के टाइम पे आपको तो पता है दोस्तों, मार्केट के अंदर बहुत ही ज़्यादा भयंकर गिरावट देखने को मिल रहा है। आज बजट का सेशन था और बजट की सेशन में भी बहुत ही ज़्यादा मार्केट के अंदर फ्लक्चुएशन देखने को मिला है। यहाँ पे निफ्टी बैंक के अंदर, निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी बैंक के अंदर बहुत ही ज़्यादा हाई वोलेटाइल देखने को मिला है दोस्तों। यहाँ पे इंडेक्स जितने तेज़ी के साथ ऊपर भागे थे, क्लोजिंग के टाइम पर दोस्तों बहुत ही बड़ा बिकवाली देखने को मिला, मार्केट बुरी तरीके से क्रैश किया। और यहाँ पर दोस्तों क्रैश की रीजन की अगर समझे तो आज के दिन पे बजट था और बजट जब ख़त्म हो गया फिर उसके बाद मार्केट के अंदर बहुत ही बड़ा रिसेशन देखने को मिला, बहुत ही बड़ा क्रैश देखने को मिला। और उसी के बीचों बीच यहाँ पर अदानी से रिलेटेड बहुत ही बड़ा न्यूज़ भी देखने को मिला, जिसके चलते अदानी के सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक तो रीजन था मार्केट के अंदर क्रैश होने का, एक रीजन था बजट सेशन। तो बजट सेशन ख़त्म होने के बाद नॉर्मली गिरावट देखने को मिलता है, हिस्ट्री के अंदर, पहले हिस्ट्री के अंदर भी देखने को मिल चुका है। और उसके बाद अदानी का न्यूज़ जो देखने को मिला था, फिर उसके बाद अदानी की वजह से मार्केट के अंदर भी बहुत ही बड़ा गिरावट देखने को मिला है। तो यहाँ पर आपको बता दूँ अदानी से रिलेटेड अभी अदानी के अंदर अगर क्रैश होगा तो सबसे बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिलेगा निफ्टी बैंक के अंदर, क्योंकि अदानी के ऊपर हैवी डेट है। जितने भी पीएसयू बैंक है तो बहुत ही बड़े बड़े लोन दे के रखे हैं अदानी ग्रुप को, तो जिसके चलते अदानी का share तो क्रैश कर रहा है और निफ्टी बैंक भी क्रैश कर रहा है। और अगर और अगर निफ्टी बैंक क्रैश करेगा तो मार्केट के अंदर भी क्रैश का सिनेरियो देखने को मिलेगा। तो ऐसे में आपको बता दूं दोस्तों, जब भी मार्केट के अंदर करेक्शन होता है, पहले भी आपको बताया था, जब भी मार्केट के अंदर करेक्शन होता है फिर उसके बाद एक नया रैली देखने को मिलता है। आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, निफ्टी बैंक और निफ्टी फिफ्टी और सेंसेक्स का सारे के सारे इंडेक्स जो है दोस्तों, सारे के सारे जो है जब भी मार्केट के अंदर बहुत ही बड़ा क्रैश देखने को मिला है, फिर उसके बाद मार्केट के अंदर और एक नया रैली भी देखने को मिला है। कोविड के टाइम पर आप देख लीजिएगा, क्या से क्या अभी देखने को मिल रहा है। जब भी करेक्शन होगा उसके बाद एक नया रैली देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको घबराना नहीं है। अगर इसी रिसेशन में इस अगर यहाँ पे रिसेशन होता है तो आपने सारे के सारे पसंदीदा स्टॉक उठा लो आगे आने वाले दिन में, यानी कि अगर क्रैश होता है फिर उसके बाद एक से दो साल के अंदर मार्केट यहाँ पे दोगुनी तेज़ी के साथ ऊपर भागेगा और यहाँ पर आपके पसंदीदा share जो कि फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है वो सारे share भी आपको अच्छा खासा रिटर्न देंगे। मार्केट के गिरावट को ऑब्जर्व करें, यहाँ पर अच्छे खासे स्टॉक को आप पकड़ लें इसी क्रैश के अंदर, तो आगे आने वाले दिन में आपको एक अच्छा खासा रिटर्न देगा जो कि आपके पसंदीदा share जो है, अच्छे खासे मल्टीबैगर स्टॉक जो है। तो चलिए दोस्तों कंपनी के बारे में देख लेते हैं। कंपनी का नाम है rhetan tmt limited. इस कंपनी ने दोस्तों हाल ही में लिस्टेड हुआ था और ये कंपनी अनाउंसमेंट किया है कि रिकॉर्ड डेट रखा है थर्टी वन जनवरी two thousand twenty three और यहाँ पर चार share के बदले ग्यारह share मिलेगा। अगर हम देखें दोस्तों, जिन लोगों ने थर्टी वन जनवरी से पहले यहाँ पर खरीदारी किए हैं उनको इस कंपनी ने चार share के बदले ग्यारह share देगा, रिकॉर्ड डेट है। और यहाँ पे कंपनी का फंडामेंटली अगर बात करें तो इस कंपनी ने टीएमटी बार का मैन्युफैक्चरिंग करता है, जो टीएमटी बार का कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए यूजेस होता है और उसके बाद dam, bridge, residential and commercial tower बनाने के लिए ये सब चीज़ें जो है यूजेस होता है। मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए इनका प्रोडक्ट यूजेस होता है गुजरात के अंदर। और उसके बाद कंपनी का मार्केट वैल्यूएशन आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ eight hundred forty eight crore का मार्केट वैल्यूएशन है, लेकिन यहाँ पे आर ओ सी आर बहुत ही अच्छा पॉजिटिव के साथ है। और उसके बाद दोस्तों और पैरामीटर आप देखोगे यहाँ पर कंपनी के बारे में बहुत सारा नेगेटिविटी है। यहाँ पर एक penny stock है, आपको बोलना नहीं है दोस्तों। यहाँ पर ये वीडियो सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेज के लिए था, यहाँ पर एक जानकारी के लिए था। आपको कोई भी बाय और सेल के रिकमेंडेशन नहीं है। जिन लोगों ने इसमें खरीदारी की है उनको यहाँ पर bonus देगा, जिसके चलते आप जानकारी ले सकते हो इस वीडियो के अंदर। देखिए यहाँ पर कंपनी का सेल्स ग्रोथ आप देखोगे पिछले क्वार्टर में सितंबर 2021 के क्वार्टर में कंपनी यहाँ पर 31 करोड़ का सेल्स किया था। यहाँ पे हाफ ईयरली रिजल्ट है दोस्तों। और सितंबर के क्वार्टर में कंपनी 33 करोड़ का सेल्स किया था और यहाँ पर प्रॉफिट में है 89 लाख का प्रॉफिट किया था और अभी 1.41 करोड़ का प्रॉफिट किया है। लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस में ग्रोथ जो है ठीक ठाक देखने को मिल रहा है। यहाँ पे पिछले बार कंपनी ने टू ट्वेंटी करोड़ का सेल्स किया था, फिर 52, फिर 67, तो ऐसे ऐसे करके कंपनी के अंदर सेल्स में इंक्रीजमेंट हो रहा है। यहाँ पर प्रॉफिट में भी इंक्रीजमेंट किया है और स्टॉक प्राइस ये में भी इंक्रीजमेंट देखने को मिला है। तो नॉर्मली दोस्तों ज़्यादातर जो स्टॉक रहते हैं bonus होने के बाद, स्प्लिट होने के बाद इनका प्राइस जो है वो तो काफ़ी ज़्यादा नीचे आ जाता है, प्राइस एडजस्टमेंट हो जाता है, लेकिन उसके बाद स्टॉक ज़्यादातर दोस्तों साइडवेज या फिर डाउन ट्रेड में आ जाते हैं। तो इसके लिए ये वीडियो सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेज के लिए था, कोई भी बाय और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आप अभी के लिए एक अच्छे स्टॉक ढूंढ रहे हो तो मेरे ख्याल से रिलायंस जैसे स्टॉक के ऊपर आपको फोकस रखना चाहिए, रिलायंस। और उसके बाद केमिकल सेक्टर के अंदर भी आपको फोकस रखना चाहिए। यहाँ पर बजट के अंदर भी दोस्तों अगर हम बात करें, बजट के फेवर में बहुत ही सारे कंपनी का अनाउंसमेंट हुआ है, जो कि आगे आने वाले दिन में इनमें तेज़ी देखने को मिल सकता है, जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड दोस्तों।
इनके अंदर आगे आने वाले दिन में यानी कि इसी साल के अंदर तेज़ी देखने को बहुत ही अच्छा तेज़ी देखने को मिल सकता है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड गवर्नमेंट की तरफ से एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है, बहुत ही बड़ा पैकेज अनाउंसमेंट हुआ है। तो यहाँ पर और भी बहुत सारे सेक्टर है, अगर आप वीडियो चाहते हो तो आप कमेंट में लिखिएगा, उसके ऊपर जल्द से जल्द वीडियो बनाकर लेकर आएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।